नमस्कार, मैं Amarendra Tiwari all time public India पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, जब से सरकार ने इस आदेश को निकाला है कि एक मार्च से जो हैं वो स्कूल कॉलेज जो हैं वो खुलेंगे Jharkhand के अंदर, इसमें जो भ्रम की स्थिति बनी हुई थी कि क्या स्कूलों को ये अधिकार हो जाएगा, क्योंकि ये भी डर था क्योंकि सरकारी आदेश में इस बात को पूरी तरीके से नहीं कहा गया था परीक्षाएं किस तरीके से होंगी, स्कूल प्रबंधन समिति क्या परीक्षार्थियों को यानी कि स्टूडेंट्स को दबाव देकर परीक्षा करा सकती थी, इस बात को लेकर सभी अभिभावकों के मन में प्रश्न उठ रहा था। दोस्तों, आसान भाषा में हम आपको समझाते हैं कि इस पूरी चीज़ों का क्या मतलब है। सबसे पहले तो आपको ये बताते हैं कि जो प्रबंधन समिति, स्कूल प्रबंधन समिति की तरफ से चीज़ें निकलकर सामने आ रही थी, लोगों के मन में ये भ्रम था कि क्या एग्जाम्स जो हैं वो ऑफलाइन हो पाएंगे। स्पष्टता के साथ मैं आपको बता दूं कि Jharkhand में एग्जाम्स ऑफलाइन नहीं हो पाएंगे, सरकार ने इसकी अनुमति नहीं दी है। अब दोस्तों, ये सवाल उठता है कि पहली से सातवीं कक्षा तक के स्कूल वो कब खुलेंगे और ऑफलाइन एग्जाम्स क्या मैट्रिक और इंटर बोर्ड की परीक्षाओं के अलावे कोई ले सकता है? बिल्कुल नहीं ले सकता है, इसकी आज़ादी नहीं दी गई है। अगर कहीं भी कोई भी विद्यालय आपको ऑफलाइन एग्जाम्स के लिए बाध्य करता है तो Alltime Public India के कमेंट बॉक्स में आइए, जरूर हम उस विद्यालय पर कार्रवाई करने का प्रयास करेंगे। इसके साथ में दोस्तों, सवाल बहुत बड़ा और सवाल सबसे अहम था कि कोविड के बाद जो अभी हालात हैं, खास करके कोरोना संक्रमण के दूसरे स्ट्रेन को लेकर जो संशय की स्थिति थी, फिलहाल Jharkhand में जो है हर एक जिले के उपायुक्त को कहा गया है कि वो जांच बढ़ाने का काम करें और सिविल सर्जन को जो पत्र लिखा था स्वास्थ्य मिशन निदेशक ने, उसमें भी साफ कर दिया गया है कि कोरोना के नए स्ट्रेन को देखते हुए ज़्यादा से ज़्यादा टेस्टिंग जो है वो बढ़ाई जाए। AllTime Public India आगे भी इस तरह के सवाल जो है आपके समक्ष लाती रहेगी। और यहाँ पर मैं एक चीज़ जाते जाते स्पष्ट कर दूं, पिछले कुछ दिनों में जो सबसे बड़ा सवाल बन के उभरा है कि पहली से सातवीं कक्षा तक के क्लासेस कब खुलेंगे, इसको लेकर जो है स्कूली शिक्षा साक्षरता विभाग पूरी तैयारी कर रहा है। आपदा प्रबंधन विभाग को यह प्रस्ताव भेजा जा रहा है। अगली मीटिंग में आपदा प्रबंधन विभाग की जो मीटिंग होगी उसमें मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन इस पर बड़ा फैसला ले सकते हैं। ये फैसले किस तरीके के होंगे ये भी बताएंगे, लेकिन फिलहाल के लिए इतना ही। लेते हैं आपसे इजाजत, फिर मिलेंगे नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जोहार Jharkhand, जय Jharkhand. इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा आप शेयर कर दीजिए। चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए।